अब स्क्रीन के सामने आपनों को बहुत सारे हेवी गेम्स दख रहा हूंगे सो अब देखते हैं यार स्पीड टेस्ट पर कौन जीतता है सो गाइस आचुके हैं एक और नई वीडियो के साथ अब आज इस वीडियो पर हम अपने करने जा रहे हैं आईपड मिनी 5 का आईफोन 11 के साथ स्पीड टेस्ट एंड एंड टू टू बेंचमार्स स्कोर्स भी देखेंगे यूंकि आईवस पर अविलेवल यार एंड्रोइट पर अविलेवल नहीं था प्लिस्टोर पर स्वज़े से मैंने नहीं दिखाय था रूजी 3 और आईफोन 11 पर सो यह देख सकते हो हाथ पर आईफोन 11 है अंदर 50 गे मैं बहुत ही बार बता चुका हूँ हर एक वीडियो पर ही अब यह 64G वाला वेरियंट है जो कि 818 बायनोक चिप के साथ आता है अब यह 47,000 का मुझे उस ट्राइम पर पड़ा था जब बिलियों डेस सेल लगी थे अभी तो 52 का मिल रहा है अब यह लेफ्ट साइट पर देख सकते हो यह आईपड मिनी 5 है जून पर लिया था मैंने 35, 5000 का यह भी बेसी वेरियंट है 64 GB वाला एंड इस पर लग यह 812 बायनोक चिप सब देखते हां इन दोनों का स्पीड टेस्ट करके एंड देखते हां कौन सा डवाइस फास्ट एंड कौन किसको बीट करेगा इस टाइम ने वेस्ट करते हैं आज आता अपने वीडियो पर अगर चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो चलेगे तो लास्ट पर जरूर से लाइक करती हो जाना सबसे पहले आप लोग यह देखलो दोनों एक ही नेटवर्क से कनेक्ट हैं दोनों इडवाइस अपने आरोजी थी से कनेक्ट है अब स्क्रीन के सामने आप लोग कुछ अप्लिकेशन दिख रहे होंगे डौनों इडवाइस पर जिसमें से कुछ हैवी गेमस भी हैं अब देखते हैं speed test करके किस पहले open होती है सबसे पहले अपन flip card से start करते है यहाँ flip card दोनों पे एक साथ start हो एक भी frame का फर्क नहीं था दोनों पे दोनों एक ही exact time पे start हो अब next application अपनी Amazon Amazon को start करके देखते है यहाँ Amazon अपना iPhone 11 पर पहले open हो गया है अब next application अपनी YouTube यहाँ YouTube का भी app दोनों ही device में एक साथ open हुआ अब आते हैं next application next application अपना temple run एक game है यार अपना iPhone 11 पर पहले open हो गया अब इसको start कर लेते हैं और पहले start अगर के रख देते हैं और फिर recent में डाल देते हैं इसको क्योंकि RAM management टेस्ट भी करेंगे अब next application अपनी सब्वे सरफर किया है यह भी एक गेम ही है इसके बाद सारी गेम है यार अब यहां देख सकते हैं iPhone 11 पर बहुत ही ज़्यादा जल्दी खुल गया सब्वे सरफर अब इसको भी चालू कर लेते हैं अब आते हैं इसके बाद next application पर next application अब अपनी एमंगस की है इसको अब चालू करके देखते हैं वैसे स्कोर भी बहुत आगे निकल चुका है यार आइफोन 11 अपना अब इसको भी डिसेंट पर डाल देते हैं और next application पर आता है जो कि अपनी call of duty मोवाईल आइफोन 11 पर ही पहले उपन हो चुका है अब इसको भी यार कर लेते हैं टाल लेते हैं कि आ रहा है यार यह इसको भी बैक्ग्राउंड में डाल के अब आते हैं अपने नेक्स्ट गेम पर जो कि यह मॉटल कॉम्बैक्ट का अब यह मॉटल कॉम्बैक्ट भी अपना आइफोन 11 पर पहले रन हो हो गया अब आता है अपनी नेक्स्ट अप्लिकेशन में जो कि ए एसफाल्ट 9 की अब स्कोर्स की बात करें तो बहुत ही गंदा पेल चुका है और आइफोन 11 अपने आइपड मिनी 5 को तो टू एट का स्कोर चल रहा है अब देखते हैं अब आइसफाल्ट 9 किस पर बहले उपन होता है तो गाइस यहां अपना एसफाल्ट 9 भी अपना आइफोन 11 पर पहले उपन हो चुका है अब लास्ट अब्लिकेशन वची जो किये पबजी की एंड उसके बाद एंट्री टू बेंचमार्क स्कोर्स भी देखेंगे अब जिसके लिए अब जिसके लिए अब वेट कर रहे थ अब जिसने कंपेरिशन देखा होगा आइफोन 11 वर्सेज आइपेड मिनी 5 का उसको पता होगा कि कौन से डवाइस जीतेगा आइफोन 11 पर अपना पबजी भी पहले उपन हो चुका है सो क्लियर विनर अपना आइफोन 11 ही है स्पीड टेस्ट पर अब रैम मेरेजमेंट टेस्ट भी देख लेते हैं देन उसके बाद देखेंगे अपना एंट्रू तु बेंचमार्क स्कोर्स दोनों ही डवाइस का अब दोनों ही डवाइस की रैम की बात करें तो आइपैड मिनी फाइब मुलों को देखने मिल जाती 3GB रैम एंड आइफोन 11 पर 4GB की रैम देखने मिल जाती सो अपना स्टार्ट करता है अपना रम मेरेजमेंट आन कि देखते हैं कि कितनी एपलिकेशंच्ञ अपनी भी बबैक ग्राउन पर पड़े थ। इसके बाद अब देख लेते हैं अपना Call of Duty स्वरी Mortal Kombat so Mortal Kombat भी अपना background पर रन हो रहा है दोनों ही device में अब आते हैं next game पर so next game अपना है call of duty का so इसको भी देख लेते हैं so ये भी दोनों ही device पर रन हो रहा है अब आते हैं Among Us पर so ये Among Us अपना iPhone 11 पर रन हो रहा है बट iPad Mini 5 पर हट चुका है और background से अब जाते हैं अपनी next application पर सब्वे सर्फर की so सब्वे सर्फर भी अपना iPhone 11 पर रन हो रहा है iPad Mini 5 पर close हो चुका है अब इसके बाद iPad Mini 5 पर सारी एप से close हो चुके थे तो दोवारा open कर रहा है और iPhone 11 पर अपना Templar भी open था so मैंने skip कर दिया यार सब आते हैं अपने N22 benchmark scores पर देखते हैं दोनों ही device की क्या scores आते हैं अब इसको मैं fast forward पर चलाओंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा time लग जाएगा इस पर और वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी फिर so देख लो यार मैं कुछ भी नहीं बोलूँगा देख लेने last पर बोलूँगा बिलकुल so यहाँ दोनों पर ही एक साथ start कर दिया अब मिलते हैं आपसे last में क्याँ ज़्यादा क्या आपसे पिलकुल यहाँ पर आईफोन 11 ने पहले कंप्लेट कर लिया अपना N22 बेंचमार्क का टेस्ट एंड इसके स्कोर आये हैं 5,13,792 एंड कुछी सेकेंड बाद अपना आईपेड मिनी 5 पर भी हो गया अब इसके स्कोर से अपने 4,58,539 अब दोनों ही डवाइस में बहुत ज़्यादा फर्क है इतना ही कुछ था है और इस वीडियो पर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो का लाइक के जरूर से कर देना और चैनल पर आदे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना अब मिलते हैं आपसे नग्स्ट वीडियो में तब तक किली एक गुडबाई